नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं कि CAA को लेकर सरकार ने जो रूल, जो नियम लागू किए हैं वो क्या है, उनको हम डिस्कस करेंगे कि अगर कोई व्यक्ति मतलब जो गवर्नमेंट की गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग उन नियम के तहत आता है तो वो कैसे CAA के द्वारा नागरिकता ले सकता है, उसको हम डिस्कस करने वाले हैं। क्या-क्या रूल्स जो हैं वो सरकार ने बताए हैं, अगर उन रूल्स को हम देखें तो बहुत ज़्यादा हमें देखने को मिलेगा कि बहुत ज़्यादा एक फ्लेक्सिबल रूल किया गया है, बहुत ईजिली जो है वो नागरिकता दी जा रही है इन CAA रूल के तहत। खैर, अभी पिछली वीडियो में जो हमने देखी थी जिसके अंदर मैंने बताया था कि CAA को क्या रद्द किया जा सकता है क्या, क्योंकि इसके खिलाफ, CAA के खिलाफ काफ़ी ज़्यादा याचिकाएं 200 से प्लस, 200 प्लस याचिकाएं जो है सुप्रीम कोर्ट में दायर की गई। वहां पर बताया गया कि CAA जो है वो कैसे फंडामेंटल राइट यानी आर्टिकल 14 का उल्लंघन करता है और साथ ही साथ काफ़ी सारी चीज़ें जहां पर बहस का विषय बन सकती हैं कि यहाँ कहा गया कि आपने माइनॉरिटी के नाम पे कहा कि इन तीन देशों से, मतलब कि Pakistan, Bangladesh और Afghanistan, इन तीन देशों से जो माइनॉरिटी जो कंपनी कम्युनिटी है उसको आप नागरिकता देने की बात कर रहे हो, क्या वहीं पर माइनॉरिटी है, क्या और बाकी देशों के अंदर माइनॉरिटी नहीं है? उन बाकी देशों को आपने क्यों नहीं ऐड किया? म्यांमार में जो रोहिंग्या है उनको क्यों नहीं ऐड किया आपने? अहमदिया जो है वो मुसलमान के अंदर अहमदिया जिनको मुसलमान ही नहीं माना जाता उनके ऊपर भी प्रताड़ना होती है, क्या उनको क्यों नहीं शामिल किया गया? ये तमाम बातें जो हमने पिछली वीडियो के अंदर डिस्कस की थी। अभी फिलहाल जो मामला जो है वो सुप्रीम कोर्ट में है, सुप्रीम कोर्ट आने वाले टाइम में उसके ऊपर हियरिंग करेगा तो वो हम तब देखेंगे कि उसके ऊपर सुप्रीम कोर्ट ने क्या जवाब दिया। फिलहाल हम डिस्कस करते हैं कि ग्यारह मार्च को, ग्यारह मार्च दो हज़ार चौबीस को जो सरकार ने CAA के जो नियम लागू किए हैं वो क्या है और कैसे कोई इसके द्वारा जो है वो नागरिकता ले सकता है। जो पर्टिकुलर कम्युनिटी हैं जिनके द्वारा सरकार के द्वारा जो बताया गया है कि इकतीस दिसंबर दो हज़ार चौदह से पहले पहले जो लोग भारत के अंदर आए थे इन तीन देशों से, खासकर कौन-कौन से, हिंद, Hindu हो गए, Sikh हो गए, ईसाई हो गए, Jain हो गए, पारसी हो गए, एक और कम्युनिटी जो मैं शायद मैं भूल रहा हूँ कौन सी होगी, Hindu, Sikh, Christian, Jain, पारसी हो गए, एक और कौन सी, बौद्ध, बौद्ध हो गए, <laughs> शायद दिमाग से निकल गई। ओके, ये छह जो रिलीजन थे इनको परसिक्यूटेड कम्युनिटी के अंदर माना गया था कि भी यहाँ पर इनके ऊपर अत्याचार हो रहे हैं। आपने देखा था कि Pakistan में जब भारत अब आज़ाद हुआ था, Pakistan जब देश बना था तो वहाँ पर डबल डिजिट के अंदर Hindu हुआ करते थे, लेकिन अब सिंगल डिजिट के अंदर आ गए हैं। तो ये सब चीज़ें बताती हैं कि वहाँ पर हिंदुओं के प्रति कितना ज़्यादा अत्याचार हो रहा है। और क्या सरकार ये पहली बार ऐसा कुछ लेके आ रही है क्या? CAA ही जो है क्या पहली बार ही यहाँ पर ये जो छह कम्युनिटी हैं इनको नागरिकता दी जा रही है, क्या इससे पहले कभी किसी सरकार ने ऐसा कोई काम नहीं किया? इसको भी हम डिस्कस करने वाले हैं। खैर, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले पीडीएफ के लिए बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ जो डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं।
आप देखेंगे केंद्र ने सोमवार, सोमवार यानी यहाँ पर बात हो रही है ग्यारह मार्च, ग्यारह मार्च दो हज़ार चौबीस, ग्यारह मार्च दो हज़ार चौबीस की बात हो रही है, जहां पर सरकार ने जो रूल्स हैं सिटीजनशिप अमेंडमेंट के वो बताए हैं कि कैसे कोई नागरिकता ले सकता है। ये जो रू-, जो, आ, नियम मतलब कि जो कानून है CAA, जो Parliament के अंदर दिसंबर 2019 में पास किया गया था और अब चार साल बाद, साढ़े चार साल के बाद जो है वो यहाँ पर इसके नियम लाए जा रहे हैं। अब यहाँ पर काफ़ी सारे जो अपोजिशन है वो ये भी बोल रही हैं कि आपने कहीं ना कहीं ये तुरंत CAA लाकर, जो CAA के रूल लाकर, कब लोकसभा के इलेक्शन है, अप्रैल के अंदर लोकसभा के इलेक्शन स्टार्ट हो जाएंगे, आपने जस्ट उससे कुछ ही दिन पहले लोकसभा के इलेक्शन के पहले आप CAA के रूल लेके आ रहे हो। तो कहीं ना कहीं वो ये चीज़ें बता रहे हैं कि आप पॉलिटिकल, पॉलिटिकली ये सब चीज़ें कर रहे हो, अपने वोट को गेन करने के लिए आपने ये सब चीज़ें कदम उठाए। ये अपोजिशन का बयान है। खैर CAA जो है वो बेनिफिट किसको देगा? बहुत सारे जो Hindu हैं, Sikh हैं, बुद्धि हैं, Buddhist हो गए, Jain हो गए, पारसी हो गए, Christian हो गए, जो माइग्रेंट है कहाँ से, Pakistan और Bangladesh और Afghanistan से, जो एंटर किए थे भारत के अंदर, डेट याद रख लेना इकतीस दिसंबर 2014 से पहले जो डेट जो है यहाँ पर रखी गई है, इसके पहले अगर कोई भारत के अंदर आया इन छह कम्युनिटी से पहले और इन तीन देशों से, तो वो कैसे सिटीजनशिप लेगा, यहाँ पर उसके नियम बताए गए हैं। देखिए अब यहाँ पर सवाल उठते हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल तो ये सवाल कि भाई कोई किस देश से आया है तो वो ओरिजिन कैसे बताएगा उस देश का ओरिजिन, फिर वो ये बताएगा कि भाई इस देश में वो रह कब से रहा है, उसकी एंट्री, एंट्री कब हुई थी देश के अंदर, ये भी एक विषय बनता है। तो इन सब चीज़ों को जांचने के लिए सरकार ने कुछ नियम बताए हैं कि भाई आप ओरिजिन कैसे बता सकते हो, आपके लिए कौन से डॉक्यूमेंट जो हैं वो बहुत पर्याप्त रहेंगे कि आप ओरिजिन बता दिए इन तीन देशों से आए हो, और उसी से आपका रिलीजन यानी धर्म जो है वो डिसाइड किया जाएगा। यहाँ पर भी धर्म की बात बता दी गई कि यहाँ से आपका धर्म भी डिसाइड कर दिया जाएगा अगर आपने ओरिजिन बता दिया। ओरिजिन बताने के लिए कोई ना कोई तो डॉक्यूमेंट बताना पड़ेगा ना कि फलाना फलाना सरकार ने मेरे लिए ये डॉक्यूमेंट दिया था और डॉक्यूमेंट दिया था इसमें मेरा ये नाम है, ऑब्वियसली उसके अंदर धर्म का पता चल जाता है। फिर यहाँ पर आती है एंट्री, भाई आपने भारत के अंदर एंट्री कब की, एंट्री कब की, इसके लिए भी कोई दस्तावेज बताए गए होंगे ना कि आपके पास अगर ये दस्तावेज है तो आपकी एंट्री जो है वो इस देश, इस तारीख को हुई है, ये हम मान लेंगे। क्लियर हुआ? तो ये सारे सवाल हमारे सामने आते हैं। खैर एक बार हम वो तीन देश देख लेते हैं, Afghanistan हो गया, Pakistan हो गया, Bangladesh हो गया, ठीक है। अब यहाँ पर असम के अंदर काफ़ी ज़्यादा हमने CAA के खिलाफ प्रोटेस्ट हमने देखा है, खासकर वहाँ पर CAA को लेकर एग्जम्पशन दी गई है कि यहाँ पर CAA जो है वो लागू नहीं होगा। अब एनआरसी की बात हो रही है कि एनआरसी को मिलाया जाएगा प्लस CAA किया जाएगा। फिलहाल एनआरसी के ऊपर अभी कोई भी ज़्यादा इन्फॉर्मेशन अवेलेबल नहीं है, लेकिन काफ़ी सारे हम मैंने जैसे यूट्यूब पे काफ़ी चीज़ें देखी हैं जो काफ़ी मनगढ़ंत चीज़ें बता रहे हैं सी एनआरसी को लेकर। देखिए एनआरसी लेके आएंगे प्लस CAA कर देंगे, मुसलमानों को बाहर कर देंगे, ऐसा कुछ भी नहीं है। CAA जो है वो कानून, जो CAA जो है वो नागरिकता देने वाला कानून है, किसी की नागरिकता इसके अंदर छीनी नहीं जाएगी। अब काफ़ी सारे इसमें बोल रहे हैं कि देखिए हम अपने कागज़ क्यों दिखाएं, मेरे पिता के कागज़ नहीं है तो अब मैं क्या इस देश का नागरिक नहीं रह जाऊंगा क्या, पहले सरकार, हम सरकार को चुनते थे, अब हम सरकार हमें चुन रही है। ये उटपटांग से बयान दिए जा रहे हैं। फिलहाल इन चीज़ों को आपको बहुत अच्छे से देख कर देखिए, कोई भी रूमर जो है आपको नहीं फैलानी चाहिए, आपको अच्छे से उन चीज़ के बारे में गहन अध्ययन करना चाहिए, फिर जाकर किसी से बात करिए। डेफिनेटली आप इसको पसंद कर सकते हैं, ना पसंद कर सकते हैं, वो आपकी आपकी पर्सनल चॉइस है। ये हमारे देश की हमें एक तरीके से समझिए कितनी सुंदरता है कि हमें ये आज़ादी है कि हम किसी के खिलाफ बोल सकते हैं, हमें वो चीज़ पसंद नहीं आई, हम किसी के लिए अच्छा बोल सकते हैं अगर वो हमें पसंद आई है, तो ये सब चीज़ें। लेकिन गलतफहमी या फिर कहें कि एक जो अफवाह उसे मत फैलाइए कहीं पर भी, उससे नुकसान ही होता है हमारे देश को ही। खैर ये तीन देश हो गए जहां पर जो है वो Hindu, Sikh, ईसाई, Christian, Christian तो मैं एक ईसाई हो गए, Jain, बुद्ध, पारसी, जो इन तीन देशों से अगर भारत आए हैं इकतीस दिसंबर 2014 से पहले तो उनको वह नागरिकता दी जाएगी CAA के अंदर। तो अब हम जान लेते हैं जो नियम है वो क्या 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 इनको इंफॉर्मेशन देनी पड़ेगी CAA के लिए। देखिए CAA को लेकर अगर उन्हें नागरिकता चाहिए तो भले ही उनके पास कोई वैध यात्रा दस्तावेज ना हो, जैसे कि 1955 का हमारे पास सिटीजनशिप सिटीजनशिप एक्ट है 1955, वो कुछ पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट मांगता है। अगर आपके पास वो पर्टिकुलर डॉक्यूमेंट है ही नहीं, जो travel document, valid travel document नहीं है, तो कोई टेंशन मत लीजिए। CAA में आपने प्रवेश, CAA ये मानता है कि भारत में प्रवेश करने वाले इन समुदाय, छह समुदाय बोले गए हैं, ध्यान रखना उसकी, इन छह समुदाय के सदस्यों को इन देशों में धार्मिक उत्पीड़ना उत्पीड़न का सामना करना पड़ा। अब इसलिए क्या है, कानून ने क्या किया, जो नेचुरलाइजेशन है, देशीयकरण है, जहां पर क्या होता था किसी को नागरिकता लेनी है तो वो क्या होता था कि देश के अंदर 11 साल रहे, इस चीज को घटाकर उन्होंने क्या कर दिया, 5 साल कर दिया है। तो ध्यान रखना 1955 में ट्रैवल डॉक्यूमेंट, एक वैलिड ट्रैवल डॉक्यूमेंट की जरूरत पड़ती थी। 1955 का क्या है हमारे पास, सिटीजनशिप एक्ट है, जो ये बताता है कि आपके पास वैलिड ट्रैवल डॉक्यूमेंट होने चाहिए अगर आप किसी देश से आए हो। लेकिन आप CAA कहता है आप तीन देशों से आए हो, Pakistan, Bangladesh और Afghanistan, छह कम्युनिटीज हैं जिसके बारे में मैंने आप लोगों को बताया। उन छह कम्युनिटीज में से आप 31 दिसंबर 2014 से पहले अगर भारत आए हो तो आपको नेचुरलाइजेशन के थ्रू जो है वो नागरिकता दी जाएगी। और नेचुरलाइजेशन का जो पीरियड है वो 11 साल से घटाकर कितना कर दिया गया, 5 साल कर दिया गया। फॉर एग्जाम्पल भाई कोई व्यक्ति जो है मान लीजिए एक तारीख एक जनवरी को, एक जनवरी, एक जनवरी 2014 को ही भारत आ गया था, ठीक है, इन तीन देशों में से। अब क्या होता था कि इसको 11 साल रहने के लिए अब कितना हो गया उसको, 2025 में जाके उसको वहां पर मिलेगी, लेकिन अब इसको क्या कर दिया, पाँच साल कर दिया। अब उसको क्या मिल जाएगी, 2019 के अंदर ही, मतलब माना जाएगा कि इसने अपने पाँच साल कंप्लीट कर लिए। यानी यहाँ पर जितने भी हैं उन सबको जो इन तीन देशों से आए हैं वो भले ही लास्ट डेट में आए हों, उनको नागरिकता मिलेगी ही मिलेगी। क्लियर हुआ आपके सामने। अब CAA के तहत जो है इन देशों के जो अप्रवासियों को भारतीय नागरिकता के लिए आवेदन करने के लिए केवल अपने मूल देश, भाई ओरिजिन कौन सा है आपका देश का वो बताना होगा, अपने धर्म के बारे में और भारत की प्रवेश की तारीख और एक भारतीय भाषा का ज्ञान होना साबित करना होगा। देखिए यहाँ पर काफ़ी चीज़ें हैं, हम इनको अल मतलब बहुत अच्छे से डिटेल से कवर करेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल तो आपको बताना होगा कि आप जो जिस देश से आए हो उसके बारे में आपको डिटेल देनी होगी। फिर आपको अपने धर्म के बारे में बताना होगा, क्या आप इन छह धर्मों में से एक में से आते हो। फिर आपको बताना होगा कि भारत में आपकी जो एंट्री हुई है उसकी डेट कौन सी है। फिर शायद आपको क्या करना होगा, एक आपको भारतीय भाषा का ज्ञान भी साबित मतलब होना चाहिए, आपको वो भी साबित करना होगा। अब यहाँ पर भारतीय भाषाएं जिसमें हमारे अंदर आठवीं अनुसूची के अंदर शामिल की गई हैं बाईस भाषाएं, उन बाईस भाषाओं में से एक का ज्ञाता होना बहुत जरूरी है। अब इसके अंदर भी काफ़ी सारी चीज़ें फ्लेक्सिबिलिटी डाली गई है, इसको भी हम डिस्कस करेंगे कैसे कैसे चीज़ों को बहुत आसान तरीके से कहा गया है कि आप CAA के द्वारा नागरिकता ले सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हम तो जानते हैं कि क्या प्रूफ देने होंगे कि आपकी कंट्री कौन सी, आपकी जिस कंट्री से आए हो आप उसके लिए क्या क्या डॉक्यूमेंट प्रोवाइड कर सकते हो। फर्स्ट ऑफ ऑल तो भारत के वैध आवासीय परमिट के एक प्रति के साथ, मतलब कि पहले क्या होता था, फर्स्ट ऑफ ऑल हम पहले जान लेते हैं द अर्लियर इसेंशियल रिक्वायरमेंट, एक क्या होती थी रिक्वायरमेंट पहले, एक वैलिड पासपोर्ट होना चाहिए। वैलिड पासपोर्ट किससे हो, Pakistan से हो, Bangladesh से हो, Afghanistan से हो। और साथ ही साथ उसके पास क्या होना चाहिए था, with a copy of valid residential permit, एक रेजिडेंशियल परमिट हो जो इंडिया के द्वारा, भारत सरकार के द्वारा दिए गए हों। लेकिन अब इनको क्या कर दिया गया, इन सबको हटा दिया गया। अब इन सबको क्यों हटाया गया, इस समझ एक चीज को समझना भाई, परसिक्यूटेड कम्युनिटी कहा गया, वो भाई उनके ऊपर उत्पीड़न हो रहा था, उनको सताया जा रहा था, उनके ऊपर अत्याचार हो रहा था। अब वो वहां पर सरकार उनके लिए भाई कहीं पर भी वो भाग कराएंगे, वो पासपोर्ट बनाने तो जाएंगे नहीं, वो भाग कराएंगे तो भाग कराएंगे तो वो भाई, इसलिए यहाँ पर जो एक बोला गया ना कि वैलिड पासपोर्ट इशू किया गया हो Pakistan के द्वारा या Bangladesh के द्वारा या Afghanistan के द्वारा, तो वहां पर उस चीज के अंदर ढिलाई दे दी, भाई टेंशन मतलब आपके पास नहीं है कोई ना, आप आइए, आप अलग प्रमाण दिखा दीजिए, आप हम मान जाएंगे कि आप उस देश से आते हो। अब उन अलग प्रमाण को हम देख लेते हैं। CAA के नियम के अनुसार इन देशों द्वारा जारी किया गया, देखो कोई तो चीज होगी ना आपके पास, आपके पास जन्म या वहाँ के एजुकेशनल इंस्टीट्यूट उसका कोई प्रमाण पत्र होगा, या किसी प्रकार का कोई पहचान दस्तावेज होगा आपके पास, या कोई लाइसेंस होगा, कोई भी प्रमाण पत्र होगा, या भूमि या किराएदारी का रिकॉर्ड होगा आपके पास, या कोई अन्य दस्तावेज जो आवेदक को यह प्रमाणित कर दे कि भैया वो जो है जिस देश का रहने वाला एक नागरिक है, यानी जिस देश से आया है वो उस देश का नागरिक है। कुछ ना कुछ तो होगा आपके पास जो इन कंट्रीज के द्वारा प्रोवाइड किया गया हो, कोई तो सिंपल डॉक्यूमेंट होगा, चाहे वो लाइसेंस पकड़ लो, कोई सर्टिफिकेट पकड़ लो, कोई लैंड या फिर वहां का कोई किराए का रिकॉर्ड ही पकड़ लो, आप कोई अन्य डॉक्यूमेंट पकड़ लो जो सरकार ने इशू कर दिया उसके लिए, वही काफ़ी है आपकी सिटीजनशिप प्रूव करने के लिए। कोई भी दस्तावेज जो ये दर्शा दे कि आपके माता-पिता या आपके दादा-दादी या आपके परदादा, इन कोई इनमें से कोई भी इन तीन देशों में से एक का नागरिक रहा हो तो वो भी स्वीकार्य है। मतलब समझ लीजिए आप अकेले ही नहीं, आपके माँ-बाप का दिखा दीजिए, आपके दादा-दादी का दिखा दीजिए, आपके परदादा-दादी का दिखा दीजिए, भाई इन तीनों में से अगर किसी का ही मिल जाता है तो भाई इन तीन देशों में से तो आपको क्या मान लिया जाएगा, भाई आपके जो डॉक्यूमेंट है वो स्वीकार कर ले जाएंगे और आपको मान लिया जाएगा आप उस देश से आए हो। और महत्वपूर्ण ये बात है, देखिए आप लाइसेंस बनवाने जाते हो, लाइसेंस के ऊपर एक डेट लिखी होती है कि भाई इस डेट को अब ये जो लाइसेंस है वो एक्सपायर हो जाएगा, आपको जाके रिन्यू करवाना पड़ेगा। तो यहाँ पर बोला गया है कि जो दस्तावेज अपनी एक वैलिड डेट के बाद भी, मतलब उनकी जो वैलिड डेट होती है उसकी एक्सपायर होने के बाद भी वो स्वीकार्य होंगे। तो ये भी इसके अंदर ढील दी गई है। सूत्रों ने कहा कि इन दस्तावेजों का इस्तेमाल आवेदक के धर्म को स्थापित करने के लिए भी किया जा सकता है। मतलब आप धर्म कैसे डिसाइड करोगे भाई आप कौन से धर्म से आते हो, Hindu हो, Sikh हो, ईसाई हो, Jain हो, पारसी हो या बौद्ध हो, आपको कैसे डिसाइड करेंगे? जो आपने डॉक्यूमेंट दिखाए हैं आपको उसी डॉक्यूमेंट के आधार पर जो है वो कहीं ना कहीं ये माना जा रहा है कि आपका धर्म भी डिसाइड कर लिया जाएगा। किसी शैक्षणिक संस्थान से यह प्रमाणित करने वाले प्रमाण पत्र की भी आवश्यकता समाप्त कर दी गई। अब देखिए एक तीन चीजें थी, एक ओरिजिन था कि भाई आप जो है कौन से देश से आते हो, ओरिजिन के लिए तो आपको मैंने बता दिया कि कौन से डॉक्यूमेंट चाहिए होंगे यहाँ पर। फिर आती है लास्ट में मैंने एक बात बोली थी कि आपको भारत की जो 22 भाषाएं हैं जो 8वीं अनुसूची के अंदर दी गई हैं उनमें से किसी एक भाषा का आपको ज्ञाता होना चाहिए। तो पहले क्या होता था भाई, यहाँ पर सरकार ने जो ढील दी है उससे पहले जो ढील ना दी होती तो उसके अंदर क्या होता था, मतलब ढील तो 6 कम्युनिटीज को दी है, 3 देशों से आने वाले लोगों को, लेकिन अगर कोई दूसरे देश से आना चाहता हो, वो भारत की नागरिकता लेना चाहता हो, तो उसके लिए क्या होता था भाई, एक रिक्वायरमेंट पड़ती थी, एक सर्टिफिकेट की रिक्वायरमेंट पड़ती थी एक एजुकेशनल इंस्टीट्यूट से, जो ये सर्टिफाई करता था कि आपको जो मेंशन की गई जो 22 भाषाएं हैं 8वें स्केड्यूल के अंदर संविधान के, उनमें से आपको एक लैंग्वेज आती है। वो आपको एक तरीके से समझ लो टेस्ट पास करना पड़ता था। यहाँ पर एजुकेशनल इंस्टीट्यूट वो चीज़ देता था, ऑब्वियसली वहाँ पर सारी चीज़ें देख कर देता था कि भाई हाँ भाई इस इंसान को ये सारी चीज़ें आ रही हैं, इसको ये लैंग्वेज पता है यहाँ पर, क्लियर। लेकिन अब क्या कर दिया, अब आप खाली बोल दीजिए, यहाँ पर आपको ये घोषणा करनी है कि मुझे वो भाषा आती है, बस यही बहुत काफ़ी है, आपको बस बोलनी आनी चाहिए, बस वही इनफ है, पर्याप्त होगा कि आपको यहाँ की नागरिकता मिल जाएगी। मतलब कि वो मान लिया जाएगा आपको 22 भाषाओं में से एक भाषा आपको आती है। क्लियर हुआ? तो ये हो गया आपके सामने दो चीज़ें, एक तो ओरिजिन और एक भाषा को लेकर। तो यहाँ पर कितने जो है यहाँ पर फ्लेक्सिबल कानून या रिलैक्स कर दिया गया है रूल्स को, जो CAA के तहत जो है वो नागरिकता लेना चाहते हैं। अब आ जाते हैं भारत में अगर वो आया है तो वो कैसे डिसाइड करेगा या फिर कैसे स्टेबलाइज किया जाएगा कि वो इस 31 दिसंबर 2014 से पहले है। भाई कोई तो दस्तावेज होगा ना, आपको वो दिखाना होगा। तो यहाँ पर जो रूल्स हैं उसके अंदर 20 तरीके के जो दस्तावेज हैं, डॉक्यूमेंट है, उसको सूचीबद्ध किया गया। भाई आपके पास ये 20 में से कोई एक होगा तो हम मान लेंगे कि आप जो है इस तारीख को भारत के अंदर एंट्री किए थे, जिनमें से क्या हो सकता है, वो प्रूफ के तौर पे क्या हो सकता है कि एक तो होता है वैलिड वीज़ा, सबसे बढ़िया चीज़ तो आपके पास वैलिड वीज़ा ही है भाई, सरकार ने दिया आपके पास वैलिड वीज़ा हो गया तो वो तो डेफिनेटली साफ पता चल जाएगा। या फिर रेजिडेंशियल परमिट जो है इशू किया गया हो foreigners regional registrar registration office के द्वारा, यानी एफ आर आर ओ के द्वारा, तो ये तो बड़ा सिंपल सा तरीका, अगर ये है तो कोई बात नहीं, आप मान लीजिए मान लिए जाओगे। इसके अलावा स्लिप इशू की गई हो सेंसस जो जनगणना करता होते हैं उनके द्वारा, अगर भारत के अंदर जो जनगणना करता होते हैं उनके द्वारा अगर कोई स्लिप इशू किए गए हो, मान लीजिए आप तो भाग कर आए हो, छुप छुपा कर आए हो, आपके पास वो नहीं है, वैलिड वीज़ा नहीं है, रेजिडेंशियल परमिट नहीं है, कोई बात नहीं, आप आपके पास जो जनगणना हो रही थी, जनगणना के जो क्या कहेंगे कि जो इन्यूमरेटर होते हैं, जो गणनाकार होते हैं, उनके द्वारा अगर कोई स्लिप दी गई हो वो है आपके पास, या कोई आपके पास ड्राइविंग लाइसेंस है, या आधार कार्ड है, या राशन कार्ड है, या कोई और भी लेटर है जो गवर्नमेंट के द्वारा या कोर्ट के द्वारा इशू किया गया हो, या फिर इंडियन बर्थ सर्टिफिकेट मान लो, या लैंड या टेनेंसी रिकॉर्ड मान लो, यानी आपके पास रजिस्टर्ड रेंट एग्रीमेंट हो, पैन कार्ड जो आपने इशू किया हुआ है उसके जो डॉक्यूमेंट है वो है आपके पास, या और ऐसे डॉक्यूमेंट है जो सेंट्रल गवर्नमेंट या स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा या पीएसयू के द्वारा या बैंक के द्वारा जो ला, जो दिए गए हों, लागू किए गए हों, वो हो आपके पास, या फिर सर्टिफिकेट जो है वो इशू किए गए हों, इलेक्टेड मेंबर हो, चुना हुआ व्यक्ति हो, चाहे वो गांव से हो या अर्बन से हो या एक ऑफिसर हो, रिवेन्यू ऑफिसर हो, ये सब चीज़ें चलेंगी, या आपके पास पोस्ट ऑफिस अकाउंट हो, इवन ये भी चीज़ ना हो तो एक इंश्योरेंस पॉलिसी हो, अलग अलग तरीके के बिल हो, या कोर्ट या ट्रिब्यूनल के रिकॉर्ड हो, ईपीएफ डॉक्यूमेंट हो, स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट हो, या एकेडमिक सर्टिफिकेट हो, या म्यूनिसिपल ट्रेड का आपने कोई लाइसेंस ले रखा हो, मैरिज सर्टिफिकेट हो, इतने सारे आपके सामने डॉक्यूमेंट दिए गए हैं। इनमें से अगर कोई एक भी डॉक्यूमेंट हुआ जिससे आपकी आपके पास होगा, जिससे आपकी क्या होगी, डेट डिसाइड कर ली जाएगी कि आप इस तारीख को देश के अंदर एंट्री किए थे। इससे पहले क्या होती थी भैया, इनसे पहले थोड़े अलग कानून हुआ करते थे, वीज़ा के साथ साथ कुछ सर्टन डॉक्यूमेंट भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी होते थे, लेकिन यहाँ पर इनमें से कोई एक ले आइए, आपकी एंट्री जो है वो बता देगी भैया आपकी एंट्री किस तारीख को हुई थी देश के अंदर। क्लियर? तो हमने देख लिया ओरिजिन, हमने देख लिया धर्म भी वहाँ पे देख लिया, हमने देख लिया कि आपको भाषा का ज्ञान कैसे मिला जाएगा, मतलब आपको बस बोलना होगा। तीसरा हम उसके बाद हमने ये देख लिया कि आपने एंट्री कब की देश के अंदर, वो कैसे डिसाइड करोगे, उसके बीस डॉक्यूमेंट को भी हमने देख लिया। अब आ जाते हैं नागरिकता के लिए आवेदनों पर कार्रवाई का प्रभारी कौन होगा। भाई कौन होगा, कौन नागरिकता देगा, कैसे कोई, अगर अब मान लीजिए आपके पास ये सारे डॉक्यूमेंट है, अब कहीं जाकर तो किसी को तो दोगे ना कि भाई मेरे पास ये सब डॉक्यूमेंट है जो सरकार ने मांगे, कहाँ जमा कराएं, किसको दें हम, कौन सी कमेटी है जो इन सब डॉक्यूमेंट को लेगी और आगे प्रोसेस करेगी, आगे का प्रोसीजर जो चलाएगी, उसको हम जान लेते हैं। देखिए केरल और पश्चिम बंगाल में अभी हाल ही में क्या कहा कि भाई ममता बनर्जी ने तो साफ बोल दिया कि हम हमारे राज्य के अंदर CAA लागू नहीं होने देंगे। अब ऐसा होगा तो क्या होगा भाई, बहुत सारे जो बहुत सारे जो राज्य हैं वो तो बोलेंगे ना, जो अपोजिशन, देखिए अपोजिशन पार्टी जब वो CAA का विरोध कर रही है, उन जो अपोजिशन जो है, जो जिस जिस राज्य में वो तो साफ बोल देगी भाई हाँ हम जो है CAA का विरोध करते हैं और हमारे राज्य के अंदर इसको लागू नहीं होने देंगे।
हाल ही के अंदर तमिलनाडु के अंदर क्या हुआ, जो थलपति विजय हैं, जो सुपरस्टार हैं, वहाँ के एक्टर जो हैं, उन्होंने बोला कि मैं सरकार से विनती करता हूँ कि तमिलनाडु के अंदर वो CAA ना लगाए। ऐसे ही जो बंगाल हो गया, केरल हो गया, तो इन्होंने भी बोला ना कि हम CAA को लागू नहीं होने देंगे। तो क्या इनके पास इतनी पावर है क्या कि ये CAA को लागू होने ही ना दे? भाई ऐसा सरकार ने समझ लीजिए इनके हाथ बांध दिए। भाई हाथ कैसे बांध दिए, सारा काम कर दिया इलेक्ट्रॉनिकली, मतलब इलेक्ट्रॉनिकली बोले तो सारा काम होगा ऑनलाइन। ये सारे आपके सामने जो डॉक्यूमेंट दिया गया है ऐसे ऑनलाइन सब चीज़ें आएंगी, आपको भरकर ये सब ऑनलाइन ही सबमिट करना है। क्लियर हुआ? तो सरकार की जो राज्य सरकार है उनके पास पावर कहाँ बची भाई, वो कैसे रोक पाएंगे? देखिए अब इसमें क्या होता था, थोड़ा पहले हम बात जान लेते हैं, पहले क्या होता था, पहले अगर किसी को नागरिकता लेनी होती थी, जो सिटीजनशिप अगर चाहिए होती तो वो सिटीजनशिप एप्लीकेशन जो है वो डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर के पास जाती थी। डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर क्या होता था, वो राज्य के अंडर, जो राज्य का एडमिनिस्ट्रेटिव है उसको कंट्रोल, उसके द्वारा कंट्रोल किया जाता था। अब नए रूल क्या कहते हैं, नए रूल ये कहते हैं जो एक एम्पावर्ड कमेटी होगी, उसके साथ एक डिस्ट्रिक्ट लेवल कमेटी होगी, डीएलसी होगी, डीएलसी होगी, एक ईसी होगी, ईसी मतलब कि एम्पावर्ड कमेटी होगी, एक डीएलसी होगी। इनके जो सदस्य हैं उनको भी हम देखेंगे कि एम्पावर्ड कमेटी के अंदर सदस्य कौन होंगे, डीएलसी इसके अंदर सदस्य कौन होंगे और इनके काम क्या-क्या होंगे। भाई आपने डीएलसी बता दी, डीएलसी का काम क्या होगा, इनके अंदर मेंबर कौन-कौन से होंगे, ईसी बता दी आपने यानी एम्पावर्ड कमेटी बता दी, इसका काम क्या होगा और इसके अंदर कौन-कौन से सदस्य होंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल हम जान लेते हैं डीएलसी। देखिए एप्लीकेशन जो है वो किसको दी जाएगी, डीएलसी को दी जाएगी। भाई डीएलसी यहाँ पर एप्लीकेशन लेगा, आगे का प्रोसेस कौन करेगा, एम्पावर्ड कमेटी करेगी, वो ये डिसाइड करेगी, उसका ही डिसीजन जो है वो फाइनल माना जाएगा। क्लियर हुआ? तो ये चीज़ें आपको मैंने बता दी। केरल और पश्चिम बंगाल जैसे काफ़ी सारे जो विपक्षी राज्य, शासित राज्य हैं वो CAA को लागू नहीं होने देंगे, इसलिए सरकार ने क्या किया, उनके हाथ बांध दिए और सारी चीज़ें क्या कर दी वहाँ पर उन्होंने ऑनलाइन कर दी। भाई ऑनलाइन कर दी, उनके पास कुछ रहा नहीं, लोग जाएंगे ऑनलाइन जाकर अपना डॉक्यूमेंट जमा करा देंगे, जमा करा देंगे। यहाँ पर दो कमेटी बनाई गई, एक डीएलसी और एक ईसी, वो अपना काम करेंगे, अगर उनके डॉक्यूमेंट वैलिड पाए तो उनको नागरिकता मिल जाएगी। तो यहाँ पर एक तरीके से जो राज्य हैं वो कुछ कर ही नहीं सकते यहाँ पर। क्लियर हुआ? अब आ जाते हैं हम, ये चीज़ें हमने देख ली हैं, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं कि ईसी यानी एम्पावर्ड कमेटी और डीएलसी यानी डिस्ट्रिक्ट लेवल कमेटी, इसके अंदर कौन-कौन होने वाले हैं, इनके जो सदस्य हैं वो कौन होंगे यहाँ पर। देखिए एम्पावर्ड कमेटी के अंदर जो डायरेक्टर होगा, जो एक तरीके से वो कौन होगा, वो सेंसस ऑपरेशन करने वाला होगा, जो जनगणना संचालन है उसके द्वारा किया जाएगा। इसके अलग सदस्यों के अंदर और सदस्य जो होंगे इसके अंदर उप सचिव या उससे ऊपर के रैंक के सहायक खुफिया ब्यूरो जो गृह मंत्रालय के अंदर आते हैं उनके अधिकारी होंगे, साथ साथ एफआरआरओ इसके अधिकारी होंगे, राज्य सूचना विज्ञान जो इसके अधिकारी होंगे, राष्ट्रीय सूचना विज्ञान केंद्र जो इलेक्ट्रॉनिक एंड सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के तहत आते हैं उसके अधिकारी होंगे, और राज्य के पोस्टमास्टर जन पोस्ट मास्टर जनरल केंद्र संचार मंत्रालय के जो तहत आते हैं उनके अधिकारी होंगे, राज्य गृह विभाग के और रेलवे के एक एक प्रतिनिधि समिति में आमंत्रित होंगे। जहां पर देखिए स्टेशन मास्टर का भी यहाँ पर रोल बताया गया है, अभी वो हम देखेंगे।
डीएलसी में क्या होगा? डीएलसी में संबंधित जिले के जिला सूचना विज्ञान अधिकारी या जिला सूचना विज्ञान सहायक, या तो आप एक ऑफिसर दे दीजिए या आप एक असिस्टेंट दे दीजिए, इनमें से कोई एक चलेगा। इसके अलावा केंद्र सरकार का एक नॉमिनी व्यक्ति भी शामिल होगा डीएलसी के अंदर। ये इंपावर्ड कमेटी थी, ये ईसी थी, ये डीएलसी की बात हो रही है, ठीक है। डीएलसी के अंदर कौन कौन होगा? इसके अलावा दो सदस्य शामिल होंगे, जिला कलेक्टर कार्यालय के एक एक प्रतिनिधि होंगे, जो नायब यानी कि जो तहसीलदार होता है ना, नायब तहसीलदार, उसके उसके बराबर या उससे ऊपर का बंदा होना चाहिए, उसके नीचे का लेवल का नहीं चलेगा, उससे नीचे का रैंक नहीं चलेगा। अगर उसके मान लीजिए एक ऐसा क्षेत्र है जहां से रेलवे की लाइन गुजर रही है और वहां पर जो रेलवे की लाइन का एक क्षेत्राधिकार आता है, तो वहां पर स्टेशन मास्टर भी वहां पर एक तरीके से महम भूमिका निभाएगा डीएलसी के अंदर। क्लियर हुआ? तो ये होगी आपके सामने डीएलसी के अंदर कौन होने वाला है, ईसी के अंदर कौन होने वाला है, क्लियर, इनको कौन हेड करेगा, कैसे नागरिकता मिलेगी, ये सारी चीजें हमने डिस्कस कर ली हैं। तो अब बात आते हैं, क्या सरकार पहली बार जो शरणार्थी हैं, जो रिफ्यूजी हैं, उनकी दुर्दशा दूर करने के लिए पहली बार आगे बढ़ रही है क्या? क्या इससे पहले कोई भी किसी सरकार ने कोई कदम नहीं उठाया था क्या? ऐसा नहीं है। इस दिशा में पहला कदम 2002 में उठाया गया था, जब राजस्थान राज्य ने, जब तत्कालीन उप प्रधानमंत्री हुआ करते थे लाल कृष्ण आडवाणी जी, उनमें क्या किया, भारतीय वीजा और नागरिकता प्राप्त करने की जो कोशिश कर रहे थे पाकिस्तानी हिंदुओं के सामने जो भी प्रॉब्लम्स आ रही थी उनकी हेल्प के लिए गुहार लगाई थी सेंट्रल गवर्नमेंट को। अब यहाँ पर क्या हुआ, इसका परिणाम स्वरूप फरवरी 2004 में जब तत्कालीन प्रधानमंत्री हुआ करते थे अटल बिहारी वाजपेयी सरकार ने राजस्थान और गुजरात के कुछ जो सीमावर्ती जिलों में जो जिला मजिस्ट्रेट है वहां पर जो प्रवासी आए हुए हैं उनको LTV यानी long term वीजा है, एक तरीके का वीजा दिया जाता है, long term वीजा हो गया, और नागरिकता प्रदान करने की शक्ति के लिए नागरिकता नियमों में संशोधन किया था वहां पर, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि पहली बार किया जाए, पहले भी किया जा चुका है, 2004 के अंदर ऐसा हो गया। इसके बाद ये तो होगी BJP, अरे सर आप तो BJP की बात कर रहे हो, BJP तो देती रही है, क्या Congress ने नहीं किया? ऑब्वियसली Congress ने किया है। इसके बाद 2010 चुनाव जून के अंदर जब मनमोहन सिंह जी जो है प्रधानमंत्री थे, गृह मंत्रालय ने राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को पोस्ट पासपोर्ट की जो वैधता पर जोर दिए बिना, भाई कोई भी जो Pakistan से जो नागरिक हैं जो भारत के अंदर आ गए हैं, जिनके ऊपर उत्पीड़न हुआ है, भाई उनके पास कोई वैलिड डॉक्यूमेंट नहीं है, वैलिड पासपोर्ट नहीं है, वीज़ा नहीं है, आप उनको नज़रअंदाज कर दीजिए। और यहाँ पर उनको एक तरीके से LTV long term visa देने की बात वहाँ पर की गई थी। long term visa एक तरीके से भारत में ठहरने के लिए एक परमिट के तौर पे काम आता है। क्लियर, अलग अलग तरीके के वीज़ा होते हैं, इनके ऊपर हम फिर कभी डिस्कस करेंगे। और इसकी जो नोटिफिकेशन की जो डेट रखी गई थी इकतीस दिसंबर 2009 रखी गई थी, यानी इससे पहले पहले जो आए हुए लोग हैं उनको ही हम LTV देंगे, ये बात बोली गई थी। अब इसके इसके तहत काफ़ी सारे लोगों को यहाँ पर आ, सुविधाएं मिली थी, खासकर जो अत्यधिक कोरोना से जुड़े मामले थे। और जो CTV नहीं है, ये LTV ही है, ठीक है। ये थोड़ा सा प्रिंटिंग मिंटिंग क्या कहेंगे ट्रांसलेशन मिस्टेक है, सीधा ही वहाँ से गूगल ट्रांसलेट किया है। तो LTV जो देने का मूल रूप से भारतीय मुसलमान Muslim पुरुषों के मामले में भी विचार किया गया था। ठीक है, यहाँ पर 2010 में जो मनमोहन सरकार थी उन्होंने क्या किया था, यहाँ पर केवल हिंदुओं के लिए नहीं, सिखों के लिए नहीं, मुसलमानों के लिए भी यहाँ पर LTV दिया था, long term वीज़ा दिया था। उसमें क्या था कि भाई कोई जो पार्टीशन के टाइम जो है बाहर छोड़कर चला गया, अपनी फैमिली पीछे छोड़ गया, लेकिन अब वो वापस आ गया है, वो रहना स्टार्ट कर दिया उसने, तो वहाँ पर क्या हुआ था, उनको LTV दे दिया उनको, वैध पाकिस्तानी पासपोर्ट पर वो लौट आए और केरल में बस गए, तो वहाँ पर उनको क्या किया था, एक तरीके से छूट दी गई थी। दिसंबर 2014 में पहली बार नरेंद्र मोदी सरकार ने अधिसूचना जारी कर Pakistan से आए Hindu, Sikh, ईसाई और बौद्ध, ध्यान रखना 2014 में पहली बार जो अपने नोटिफिकेशन में जो Pakistan से आए, यहाँ पर धर्म देख लेना, Hindu, Sikh, ईसाई और बौद्ध, सिर्फ चार ही धर्म थे, Jain और पारसी को बाद में ऐड किया गया, ठीक है। प्रवासियों को नागरिकता देने की अनुमति दी गई थी। इस छूट में Jain और पारसियों को शामिल नहीं किया गया था। स्टार्टिंग की बात है दिसंबर 2014 की, ये चीज़ें बाद में ऐड हुई हैं। 2015-16 में सरकार ने पासपोर्ट, भारत में प्रवेश नियम और विदेशी आदेश में संशोधन किया। मतलब किसके अंदर, the passport entry into India rules and foreign foreigners order, in rules के अंदर छूट दी थी Pakistan और Afghanistan, Bangladesh से आए Hindu, Sikh, बौद्ध, Jain, पारसियों और ईसाइयों को कानून की प्रक्रिया से छूट दे दी थी। अगर वे बिना किसी पासपोर्ट के भारत के अंदर प्रवेश कर गए हैं, बिना वीज़ा बिना पासपोर्ट के, तो वहाँ पर उनको छूट दी गई थी। ऐसा नहीं कि उनको पकड़ के वापस डिपोर्ट कर देंगे या फिर उनको जेल में डाल देंगे, ऐसा नहीं था, उनको छूट दी थी वहाँ पर। अंततः 2018 में संसद द्वारा जो CAA लाने से सिर्फ एक साल पहले सरकार ने एक अधिसूचना यानी नोटिफिकेशन जारी की, जिसने इन समुदायों को भारतीय नागरिकता मांगने पर LTV के लिए पात्र बना दिया। आप भारतीय नागरिकता चाहते हैं, ठीक है, आपको long term वीज़ा दे देंगे। अभी long term वीज़ा से क्या हो गए, काफ़ी सारे लाभ मिलने स्टार्ट हो गए। वे निजी नौकरी कर सकते थे, वहाँ पर व्यवसाय कर सकते थे, अपने बच्चों को स्कूल में दाखिला दिला सकते थे, राज्य यानी देश के अंदर वो क्या कर सकते थे, स्वतंत्र रूप से घूम सकते थे, बैंक खाता खोल सकते थे, घर घर खरीद सकते थे, ड्राइविंग लाइसेंस बना सकते थे, पैन पैन कार्ड, ये सब चीज़ें जो है वो प्राप्त कर सकते थे, आधार कार्ड बनवा सकते थे। ये सारी सुविधाएं वहाँ पर मिल गई। फिर 2019 में सरकार ने क्या किया, CAA लेकर आ गए, Citizenship Amendment Act, जिसके तहत जो है यहाँ पर इनको नागरिकता दी जाएगी। और आज हम उसके 2024 के अंदर रूल को डिस्कस कर रहे हैं। तो ये तो थे रूल CAA के तहत अगर कोई नागरिकता लेना चाहता है तो वो कैसे नागरिकता ले सकता है। I hope so ये सारी चीज़ें आप लोगों को समझ में आ गई होंगी। जो डॉक्यूमेंट है वो सब चीज़ें आपको पता चल गई होंगी कौन कौन से डॉक्यूमेंट है। फिलहाल काफ़ी सारे लोग इसका विरोध कर रहे हैं CAA को लेकर। देखिए मैं फिर से कहूँगा, रूमर्स मत फैलाइए चीज़ों को लेकर। CAA किसी की नागरिकता नहीं ले रहा है, ये CAA बिल्कुल नागरिकता दे रहा है। इन चीज़ों को हमें समझना होगा। हाँ, आपको किसको पसंद नहीं है, डेफिनेटली सुप्रीम कोर्ट है, आप जाके वहाँ पर गुहार लगा सकते हैं। काफ़ी सारे लोगों ने लगा भी रखी है।
आने वाले टाइम में हम सुप्रीम कोर्ट का भी फैसला डिस्कस करेंगे। तो आज की वीडियो में बस इतना ही था। वीडियो पसंद आई है तो डेफिनेटली वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। पीडीएफ के लिए फिर से बता देता हूँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहाँ से इस वीडियो की पीडीएफ भी जो है डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you for watching.